अमनेकरम दोस्तों क्याले आप ठीक हैं मेरा नाम बावरिशीद है और पत्तों किसे में भी लाउंग करता हूं दोस्तों आज हम आपको अंगूर के बारे में कुछ इंफर्मेशन देंगें तो निशाला आपका उससे फाइदा होगा जो भी भाई अंगूर लगाना चाहरें दिने लगाया हुआ है तो उनको आज हम अंगूर के बारे में कुछ मालूमात देंगे तो वीडियो को एन तक देखें और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें चार एकड का बाग है चार एकड के बाग को तकरीबन छे बोरियां खाद की डली हैं सिर्फ छे बोरियां जिम और कोई से सप्रे नहीं की गई शुरू शुरू में को दोचा सप्रे से की गई है इसके लावा कोई सप्रे नहीं कही गई गई लाइन से लाइन का फासला 8 फिट और पौदे से पौदे का फासला 6 फिट है और जो पिलर से पिलर का फासला है वो 15 फिट है 15 फिट के फासले पर पिलर लगा हुआ है और आठ सो तक्रीबन साड़े आठ सो पौदा जो एक एकर में लगा है ठीक है जी चार एकर पर मुष्ट में लगा गया है अब बहुत से भाई हैं जो जिने परिश्छानी का सामना करना पड़ता है वो कहते हैं कुछ कहते हैं कि फूरूक नहीं आता पंजाम में कुछ कहते हैं कि फूरूक उठाता नहीं है कुछ कहते हैं जी यह कामियाब नहीं है तो जो भी मेरा तजर्बा है उसलिहास नहीं आपको बताऊंगा कि अंगोर को किस तरह संभालें तो उस पर जो फूरूट है वो ठीक आईगा दो सबसे पहली बात है इसकी उसलिए नहीं राती क कोँकी लगाएं वराइटी आप जो भी लगाएं फरूट देगी इंशलला अच्छा फरूट देगी लेकिन वह अच्छा फरूट अब तब देगी जब आप इसकी कटाई अच्छी तरह करेंगे। कटाई में ज्यादा मस्वला आता पेश। जब कटाई अच्छे से होगी ये फ्रूक्ट ज्यादा देगी। जब कटाई अच्छे से नेहीं होगी तो अंगौर का जो फ्रूक data वो ज्यादा नहीं आएगा उसमें जो सबसे बड़ी में जो वज़ा है वो ये है कि हमारे पंजाब में ये किया जाता है कि कटाई सही नहीं की जाती कटाई किस तरह करनी चाहिए ये जो परानी टैनिया है ये जो टैनिया आप देख रहे हैं इन्हें काड़ देना चाहिए ये फूर्ट नहीं लेती ये किसी काम की नहीं है आप ये देख सकते है कोई इसने एक भी गुच्छा नहीं उठाया ये जो गुच्छे हैं ये जो टैनिया है ये नही टैनिया है ये आप देख सकते हैं हरी टैनिया ये इस सार इसको आप छोड़ें जब अगला सीजन आएगा अगला साल आएगा ये टैनी फूरूट उठाएगी ये टैनी फूरूट नहीं उठाएगी लेहाज़ आप इसको काड़ दे इस टैनी को छोड़ दे जब ये टैनी छोड़ेंगे आप इस पर जो फूरूट आएगा व पूछ कुछ इस तरह का होगा यह आभ देख लें जिन नई टैनी तो छोड़ी गई अब फ्रूर्ब देख लें अभी मैं आपको पुरानी टैनी देखाता हूं यह पुरानी टैनी टादि किसमें एक भी गुछा नहीं उठाई ठीक है और जो नई टैनी है यह लेटनी यह भर जर्मी की वज़ा से जल्दी पक्याता है और मार्कीट में पहले आ जाता है इसकी वज़ा से हमें रेट अच्छा मिल जाता है तो जो भी दोस्त इसके पौदे लगाना चाते हैं वह हमसे राता करें पौदे भी हमसे ले लगवाई भी हमसे करवाएं इंशाला मश्वरा भी हम और इंशाला प्राम्याब होंगे जब बाग फूर्ट नहीं उठाएगा वजह सिर्फ कटाई की होगी उसकी कटाई ठीक नहीं होगी कोई हमने इसको उपर जाल नहीं डाला यह आप देख भी सकते हैं इसके उपर जाल नहीं डाला गया क्योंकि जो सुल्तानिया सी वराइटी की बात करें वराइटी कोंची लगाएं तो सुल्तानिया सी वराइटी बेस्ट है इसका साइज भी ठीक है यह आप देख सकते हैं साइज भी ठीक है और वजन भी अच्छा करता है दोस्तानिया सी तो माशाल्ला उसके बावजूद भी इस बाग का बहुत अच्छा जल्ट आया है अगर कोई भाई राप्ता करना चाहे सक्रीन के उपर हमारा नमबर शोग हो रहा है वो हमारे दिये के नमबर पर राप्ता कर सकता जी अलाप